राशि मेष ओवरव्यू। आज आपको महत्वपूर्ण निर्णय लेते समय सावधानी बरतनी होगी। आज लिए गए निर्णय का असर आपके भविष्य पर पड़ेगा, इसलिए कोई भी कदम उठाने से पहले अच्छी तरह सोच लें। जरूरत पड़े तो अपने परिजनों की मदद भी ले सकते हैं। वैसे आप खुद ही सही निर्णय ले पाने में सक्षम हैं। हेल्थ, कोई भी भारी सामान उठाते समय आपको चोट लग सकती है। आज आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। ऐसा कोई भी कार्य न करें जिससे आप पर काम का ज्यादा दबाव पड़े। किसी भारी वजन को उठाते समय आपको बेहद सतर्क और सावधान रहना होगा ताकि आप खुद को किसी चोट से बचा सकें। रोमांस, आज किसी नए रिश्ते को शुरू करने से पहले अच्छी तरह उसे परख लें। इस रिश्ते की सफलता के लिए तर्कसंगत बुद्धि का इस्तेमाल करें और बिना सोचे समझे हवा में न बहें। आपके लिए रिश्ता अच्छा साबित हो सकता है अगर आप इसके प्रति आश्वस्त हों। आज आपको अपने पार्टनर के चुनाव के वक्त यथार्थवादी और तर्कसंगत होना जरूरी है। करियर, आज व्यावसायिक क्षेत्र में आने वाले मौके को हाथ से न जाने दें। इसका लाभ उठाने के लिए जो भी फैसला लेना हो जल्दी ही लें। इन कठिनाइयों से आपको भविष्य में आने वाली कठिनाइयों का सामना करने में मदद मिलेगी। आज अपने मार्ग में आने वाली सभी कठिनाइयों से आपको कुछ ना कुछ सीखने को ही मिलेगा। फाइनेंस, पैसा कमाना मुश्किल लगेगा। एक के बाद एक अड़चन सामने होंगी। आज व्यवसाय में उन मुद्दों को छेड़ने से बचें जो आपके लिए समस्या खड़ी कर दें, क्योंकि आज आपकी राह में कई अड़चनें खड़ी हैं। प्रॉपर्टी डीलिंग से संबंधित किसी दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने से आज बचें। अगर आज हस्ताक्षर किया तो हो सकता है आगे चलकर आप किसी बड़ी मुसीबत में घिर जाएं, सो आज इंतजार कर लें। राशि वृष ओवरव्यू। आज आपको शायद अपने परिवार के किसी सदस्य के द्वारा लिया गया निर्णय सही ना लगे। इस निर्णय का असर आप पर भी पड़ सकता है, लेकिन आप इस स्थिति में नहीं हैं कि इसको बदल सकें। इसलिए अच्छा यही होगा कि आप इसकी शिकायत न करके इसे यूँ ही स्वीकार कर लें। ध्यान रखें कि कुछ लड़ाइयां बिना लड़े भी जीती जाती हैं। हेल्थ, आज आप सीखेंगे कि खुद को किस प्रकार अच्छी तरह प्रकट किया जा सकता है जिससे दूसरे आपको आसानी से समझें। आप अपनी भावनाओं पर काबू रखें ताकि कोई स्वास्थ्य विकार न हो। आपको अपने काम और रिश्तेदारों में सही संचार के लिए सचेत रहने की आवश्यकता है। आज आपको पुस्तकालय से कोई महत्वपूर्ण मंत्र या सलाहकारों की सलाह लेनी चाहिए। रोमांस, अपने परिवार व दोस्तों से दूर हटकर आज आप अपने पार्टनर के साथ कुछ अच्छे लम्हे बिताना चाहेंगे। भले ही ये काम फोन पर भी बात करके कर सकते हैं, पर हो सके तो कुछ पल साथ रहने की कोशिश करें। ये लम्हे आप दोनों के लिए यादगार रहेंगे।
करियर, आज आप कलात्मकता से भरे रहेंगे और आपको ऐसा लगेगा कि आप बहुत अच्छे विचारों को जन्म देते हैं। इन विचारों पर अच्छी तरह से ध्यान दें और इनको वास्तविकता में बदलें। आप इन विचारों के बारे में पहले से ही अपने दोस्तों को बता सकते हैं, लेकिन किसी भी अजनबी के सामने इन विचारों के बारे में जिक्र ना करें। फाइनेंस, आपको अपनी आदतों पर नियंत्रण करना होगा क्योंकि आज धन की आवक कम है। आज आप उन छोटी चीजों पर खर्च करते हुए ज्यादा सुखी होंगे जो अधिक खुशी देती हैं। फिर भी आपको अपनी खर्च करने की आदतों को लेकर एक बार फिर से सोचना ही होगा। आज अपने बटुए का बटन बंद करके रखिए और इस सुरक्षित समय का आनंद उठाइए। राशि मिथुन ओवरव्यू, आज आप अपने रास्ते की मुश्किलों को देखकर थोड़ा सा परेशान हो जाएंगे। आप इन परेशानियों से बचने की बहुत कोशिश कर रहे थे, लेकिन परेशानी आ ही गई। अपने गुस्से को काबू में रखते हुए धैर्य और साहस से इन परेशानियों से उबरने की कोशिश करें। हेल्थ, आज तनाव से सावधान रहें, यह आपके स्वास्थ्य पर प्रभाव डाल सकता है। आज आप अस्वस्थ पाचन क्रिया या सिर दर्द के शिकार हो सकते हैं। आप इन परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं अगर आप तनाव को कम करें और गहरी सांसें लें तो। रोमांस, आज आपको अपने आप में झांकने का अवसर मिलेगा। अपने संपूर्ण विकास के लिए कुछ अच्छे निर्णय लेने होंगे, इसलिए अपने साथी को अपनी भावनाओं से अवगत कराएं। ये निश्चित कर लें कि आपका साथी भी वैसा ही महसूस करता है। करियर, आज आपको बाहर जाकर लोगों से मिलना चाहिए, इससे आपको भविष्य में लाभ होगा। ध्यान रखें कि आप केवल अपनी इच्छा शक्ति से अपने उद्देश्यों को प्राप्त नहीं कर सकेंगे, आपको दूसरों की मदद की जरूरत तो पड़ेगी ही। फाइनेंस, आप पिछले कुछ दिनों में कोई बड़ी खरीदारी करने की सोच रहे हैं, शायद कोई नई कार या बाइक, तो आज ये खरीदारी करने का शुभ दिन है। आर्थिक मामले में आज का दिन आपके अनुकूल है, तो आज अपनी कार या बाइक के सही मॉडल का चुनाव कर ही लें। राशि कर्क ओवरव्यू, आज आध्यात्म के प्रति आपकी भूख बढ़ेगी। आज आपको ये जानने की इच्छा होगी कि आप किस दिशा की ओर बढ़ रहे हैं। इस राह पर चलकर आप खुद को सही मायने में समझ पाएंगे। आगे बढ़ें और अपनी सभी योग्यताओं को उजागर करें। हेल्थ, आपको यह जानकर अच्छा लगेगा कि आपके बीमार पड़ने पर आपके दोस्त और परिवार वाले हमेशा आपको सहारा देने को तैयार रहते हैं, इसलिए कोई भी परेशानी आने पर आप उन्हें बेहिचक बुला सकते हैं। जरूरत पड़ने पर आपने अपने प्रियजनों को खूब सहारा और सलाह दी है। आपको सहायता देने की अब उनकी बारी है, क्योंकि अब आपको सहारे की जरूरत है। रोमांस, आपकी रोमांटिक जिंदगी खिल रही है व आप इसका आनंद उठा रहे हैं। अपने प्रेमी को बाहर ले जाने पर पूर्णता का एहसास होगा। यदि आप अपने प्रेमी को परिवार वालों से मिलाना चाहते हैं तो आज ही उचित समय है।
करियर, यदि आप बैंक के क्षेत्र में काम करते हैं तो लंबे समय के बाद आज आपको प्रगति का मार्ग मिलेगा। सभी के साथ अच्छे संबंध रखना आपके लिए फायदेमंद होगा। आपको कार्यालय में अपना अच्छा व्यवहार रखना होगा। फाइनेंस, आज आपको अपने धन को लेकर सावधानी बरतने की आवश्यकता है, क्योंकि धन की हानि होने की आशंका है। आज उन वस्तुओं की खरीद मत कीजिए जिनकी आपको आवश्यकता नहीं है। अपनी आवश्यकताओं को लेकर सीमित रहिए, अन्यथा पछतावा करना पड़ सकता है। खरीद के बाद पैसा वापस मांगने से अच्छा है अपने पर नियंत्रण रखना। राशि सिंह ओवरव्यू, आज आप शारीरिक और मानसिक दोनों रूप से स्वस्थ रहेंगे। घर हो या कार्यस्थल, आपका आकर्षक व्यक्तित्व सबको रिझा लेगा। शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य के कारण आपका उत्पादन व गुणवत्ता दोनों ही बढ़ेंगे। आज पूरी कोशिश करें कि आप समय पर ही अपना काम खत्म कर लें। हेल्थ, इस बार आपको ख्याल रखना होगा कि किसी भी आग या बिजली के यंत्रों का इस्तेमाल करते समय कुछ अनहोनी ना हो जाए, वरना कोई दुर्घटना या चोट लगने के संकेत हैं। आज आपको इलेक्ट्रॉनिक यंत्रों का इस्तेमाल करने से बिजली का झटका भी लग सकता है और हो सकता है कि बिजली यंत्र खराब भी हो जाए। आपके लिए अच्छा होगा कि आप आग से दूर रहें, वरना जल भी सकते हैं। रोमांस, एक रोमांटिक दिन आपका इंतजार कर रहा है। आपसी खुशी के क्षणों का आनंद उठाने के लिए तैयार रहें, एक दूसरे के मददगार बनें। करियर, अब आपके ग्रह आपकी आजीविका के क्षेत्र में आपके पक्ष में हो रहे हैं। यदि आप शिक्षा के क्षेत्र में काम कर रहे हैं तब कुछ रुकावटें आने के संकेत हैं। इन सभी रुकावटों को आपको एक के बाद एक अपने अधिकारियों की मदद से सुलझाना होगा। फाइनेंस, आप में से कुछ को अपनी पैतृक अचल संपत्ति से लाभ मिल सकता है। हो सकता है ये आपको किसी विशेष प्रॉपर्टी के रूप में प्राप्त हो। आज का दिन आपके लिए इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि आज आप लंबे अरसे से चले आ रहे कई प्रकार के ऋणों से छुटकारा पा सकते हैं और अंततः चैन की सांस ले सकते हैं। राशि कन्या ओवरव्यू, आज का दिन आपके लिए खुशी और संतुष्टि भरा रहेगा। ये दिन आपके लिए बड़ी सफलताओं वाला है। ये सब आपके धैर्य, इच्छा शक्ति और कड़ी मेहनत का ही नतीजा है। ये समय आपके लिए जश्न मनाने का है। देर किस बात की है? अपने दोस्तों को बुलाइए और मजे कीजिए। हेल्थ, आपको इस समय सावधान रहने की जरूरत है। हो सकता है कि आज आपको हल्के दर्द की शिकायत बनी रहे, इसलिए ये अच्छा समय है जब आप बाहर जाकर ताजी हवा और व्यायाम का लाभ उठा सकते हैं। आपका खान पान ठीक है, मगर लापरवाही के कारण आपको परेशानी हो सकती है। रोमांस, आज आपका साथी आपको प्यार के इजहार से हैरान कर देगा। आप दोनों ने संबंध सुधारने के लिए जो प्रयास किए हैं, ये उसी का फल है। आप भी प्रेम प्रदर्शित करें व अपने प्रेमी के लिए कुछ आश्चर्यजनक परिस्थितियां पैदा करें। इससे आपके संबंध को नई गहराई मिलेगी। करियर, वे जो कानूनी पेशे में हैं, उन्हें आज अनेक सही अवसरों की प्राप्ति होगी, खासकर वे जो कॉरपोरेट क्षेत्र में हैं। शैक्षणिक क्षेत्र में काम करने वाले लोगों के लिए आज का दिन परेशानियों से भरा हो सकता है। आपको धैर्य रखना होगा और स्थिति अपने आप सुधरेगी। फाइनेंस, आज तो सब तरफ से खुशी का दिन है। बहुत पहले आपने जो निवेश कर रखा था उसका आज बढ़िया लाभ मिलने वाला है। कोई पुराना लेन देन जो आप भूल ही चुके थे उसका भी आज आपको लाभ मिलेगा। यह अचानक ही होगा, लेकिन इस पैसे को यूं ही खर्च मत कर दीजिएगा, बल्कि इसे बचाकर बैंक में डाल दीजिए। राशि तुला ओवरव्यू। इस समय शायद आप कुछ मुश्किल काम में लगे हैं। अच्छी तरह सोचें कि आप क्या करना चाहते हैं और अपने विचारों को स्पष्ट रखें। जल्दबाजी में कोई गलती न कर बैठें। ध्यान रखें कि सब्र से आप सब कुछ जीत सकते हैं। अपने काम को पूरी तरह समझने के लिए आपको सब्र से काम लेना होगा। हेल्थ, आज आपको कुछ नए तरीके खोजने की आवश्यकता है जिससे आपको व्यायाम का रूटीन बोर ना लगे। जिम में भी आपको महसूस होगा कि रोज आपकी मेहनत करने की ताकत कम हो रही है। क्यों ना आप अपने दोस्तों के साथ व्यायाम करें, इससे आप दोनों एक दूसरे के ऊपर नजर रख सकते हैं। रोमांस, यद्यपि आप अपने रिश्तों की गरिमा से खुश हैं, तब भी आप पाएंगे कि आज आप या आपका साथी अत्यंत व्यस्त है, जिस कारण आप अपने आप को अवांछनीय महसूस करेंगे। वह अपने साथी के प्यार में भी कमी महसूस करेंगे। आपको अपने साथी से इस विषय पर खुलेपन से विचार करना होगा, जिससे ईमानदारी से समस्या का हल निकाला जा सके। ये कठिन समय जल्दी ही गुजर जाएगा। करियर, आज आप पाएंगे कि जो काम आपके हाथ में है उन्हें आप पूरी कुशलता से पूरा करने की कोशिश करेंगे। आज आपने अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए जो कदम उठाए हैं उनसे आपको संतुष्टि होगी। इसी तरह से काम करते रहें, चाहे इसके लिए आपको ज्यादा मेहनत ही क्यों ना करनी पड़े। अंत में परिणाम से आपको खुशी ही होगी। फाइनेंस, आज किसी विदेशी से साझेदारी होने की संभावना है। यह दोनों के लिए फायदेमंद होगा। यदि आपने सही साझेदार चुना है तो आपको लगेगा कि आपके भविष्य में आश्चर्यजनक रूप से तरक्की हो रही है, जो कि आपने सोचा भी नहीं होगा। यह अच्छी तरह से जान समझ लें कि आपका साझेदार कौन बनने जा रहा है, उससे व्यवसाय के सभी नियम और शर्तें समझ लें। लेकिन समय ठीक है, आगे बढ़ें। किसी विदेशी पार्टी या विदेशी बाजार से आपको अच्छे कॉन्ट्रैक्ट मिलेंगे। राशि वृश्चिक ओवरव्यू। आज आपके घर में सुख शांति बनी रहेगी। ये समय आपके और आपके परिवार वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। आप लोग एक दूसरे के साथ अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। घर वालों का प्यार ही इस समय आपको भावनात्मक रूप से खुश रखेगा। और आप भी इस बात का ध्यान रखें कि आप भी अपने रिश्तों को और मजबूत बनाने का प्रयास करें।
हेल्थ, दवाओं पर खर्चा करने से आज आपकी आर्थिक स्थिति बिगड़ी नजर आएगी। ये खर्चे आप पर नहीं होंगे। हो सकता है घर में किसी के बीमार पड़ने पर आपको खर्चे करने पड़ जाएं। ये खर्चे हमेशा के लिए नहीं बने रहेंगे, इसलिए अपने परिवार वालों के लिए आपको खर्चा करना पड़ रहा है। ये बिगड़ी हुई आर्थिक स्थिति कुछ ही दिन रहेगी। रोमांस, आज अपने साथी के साथ बेवजह बहस करने से बचें। दोनों के बीच तनाव बढ़ सकता है, जिसे कम करने के लिए आपको शांत व संयम रहना होगा। अपने साथी के गुणों पर ध्यान दें। करियर, विपरीत परिस्थितियों में अपने आत्मविश्वास के बल पर आप सभी काम आसानी से कर सकेंगे। अपनी सकारात्मक सोच व आत्मविश्वास के बल पर आपको अपने जीवन को बदलने की कोशिश करनी चाहिए। अपने दिमाग से नकारात्मक विचारों को निकाल देने से आप में और ज्यादा ऊर्जा का संचार हो सकेगा। अपनी सकारात्मक सोच के कारण आपको जीवन के हर क्षेत्र में सफलता मिलेगी, लेकिन इस सफलता के लिए आपने मेहनत भी की है। फाइनेंस, आप पर यदि कोई उधार है तो आज वह भी वसूली के लिए आ सकता है और आखिरकार आपको जितना जल्दी मुमकिन हो सके सामने आकर उससे निपटना चाहिए। अपनी जिम्मेदारियों से भागना ठीक नहीं। राशि धनु ओवरव्यू, अपने मित्र के साथ किसी भी बहस में ना पड़ें, वरना मानसिक शांति खो बैठेंगे। अगर आप अपने आप को किसी भी तनाव भरी परिस्थिति में पाएं तो भी शांत रहें। इस समय की गई कोई भी बहस आपके रिश्ते व आपकी शांति के लिए हानिकारक हो सकती है, इसलिए झगड़ों से दूर ही रहें। हेल्थ, आज आपको किसी बीमारी से छुटकारा मिल सकता है। आप अपने खान-पान पर ध्यान दें। आप अपने खान-पान और जीवन शैली में बदलाव लाएं, तभी आपको भविष्य में आराम मिलेगा। रोमांस, आज आपके प्यार की जिंदगी शुरू हो सकती है। आप अपने सपनों के सौदागर से मिल सकते हैं। एक दूसरे का साथ दोनों को जज्बाती बनाएगा और बातचीत के जरिए दोनों के प्यार की नींव डलेगी। शुरू-शुरू में आपसी विश्वास बढ़ाना रिश्ते के लिए फायदेमंद रहेगा। करियर, आज आपकी सफलता का मंत्र है कि आपको अपनी सफलता से संतुष्ट नहीं होना चाहिए। इससे आप निरंतर सफलता के लिए प्रयत्नरत रहेंगे व मेहनत करते रहेंगे। अगर आप अपनी सकारात्मक सोच व ऊर्जा का पूर्ण प्रयोग करें तो आपको भविष्य में लाभ जरूर मिलेगा। साथ ही अपना उत्साह बनाए रखें, इससे आपको अपने करियर को ऊंचाई पर ले जाने में मदद मिलेगी। फाइनेंस, हाल के दिनों में आप जहां भी हाथ डाल रहे हैं फायदा ही फायदा हो रहा है। यही सोचकर आप इन दिनों निवेश के मामले में कुछ बड़े जोखिम उठाने को तैयार हैं। हालांकि आप अब तक पारंपरिक तरीके से निवेश कर रहे थे और खर्च भी सोच समझकर कर रहे थे, लेकिन अब आप बड़े जोखिम उठाने की स्थिति में हैं। फिर भी झटपट पैसा कमाने का रास्ता मत चुनिएगा। निवेश के लिए कई विकल्प चुनिए। इसमें कुछ ज्यादा जोखिम वाले स्टॉक भी हैं। यह आगे चलकर फायदा पहुंचाएगा।
राशि मकर ओवरव्यू। अचानक आई समस्याएँ आज आपको किसी परेशानी में डाल सकती हैं। ये समस्याएँ आपके काम में उथल-पुथल भी मचा सकती हैं। समय की इस चुनौती का डटकर सामना करें और जीत हासिल करें। आप फिर से सही रास्ते पर आ जाएँगे। हेल्थ, आज आप कल रात के सपने से परेशान हो सकते हैं। इससे आप ढंग से आराम भी नहीं कर सकते। ज्यादा परेशान न हों और सकारात्मक सोच लाएँ और पर्याप्त आराम करें। रोमांस, प्रेम के क्षेत्र में आज आपको कठिनाई का सामना करना पड़ेगा। यदि आप अपनी शादी की बात पर घर वालों से विचार विमर्श कर रहे हैं तो उसका सकारात्मक परिणाम मिलने की उम्मीद कम है। एक बुजुर्ग व्यक्ति लक्ष्य प्राप्ति में आपकी सहायता कर सकता है। करियर, आज शायद आप अपनी संस्था के उच्च अधिकारी या फिर किसी दोस्त से बेकार की बहस कर बैठेंगे। गलत लोगों के साथ कहीं आप भी कोई गलती न कर बैठें या फिर दूसरे लोग आपको गलत न समझने लगें, इसलिए बहस में न पड़ें तो अच्छा है, वरना आपको पछताना पड़ सकता है। फाइनेंस, निवेश के मामलों में बाजार से आपको जो सूचना मिल रही है उसे लेकर आप बड़े असमंजस में घिर जाएँगे। असल में इस समय बाजार की हलचल पर नजर रखें और कोई जोखिम भरा निर्णय न लें। बाजार को लेकर ठोस खबर जल्दी ही आ जाएगी, फिर सोच समझकर निवेश करें। राशि कुंभ ओवरव्यू। आज आप खुद को सही मायने में जानने की कोशिश करेंगे। आप अपनी मान्यताओं पर ध्यान देंगे। इसी राह पर चलते रहें क्योंकि इससे आपको बहुत खुशी मिलेगी। आप किसी पवित्र स्थान पर भी जा सकते हैं। कुछ दान अवश्य करें। हेल्थ, अगर आप जोड़ों के दर्द से जूझ रहे हैं तो ये आपके लिए बेहतर समय है। आप कुछ हल्के व्यायाम कर सकते हैं ताकि आप स्वस्थ रहें और शरीर मजबूत हो। जोड़ों के दर्द के कारण आप व्यायाम बंद न करें, अन्यथा आपकी शारीरिक संक्रमण शक्ति प्रभावित हो सकती है। अपने स्वास्थ्य को महत्व दें। रोमांस, अपने परिवार की ओर से आपके पार्टनर के लिए रजामंदी की बात सुनकर आज आप बहुत खुश होंगे। ये हैरत भरी राहत आपके भविष्य को बहुत ज्यादा सहूलियत देगी, खासकर वे जिनके लिए उनके परिवार वालों ने नया पार्टनर खोजा है। उनके चुनाव से आप खुश रहेंगे। आप शादी और उससे संबंधित अन्य रस्मों के लिए अपने परिवार वालों के सहयोग से तैयारी शुरू कर सकते हैं। करियर, अगर आप चाहते हैं कि कोई काम सही ढंग से हो तो उसे आपको खुद ही करना पड़ेगा। आज ये बात आप समझ सकेंगे। इस बात की पूरी कोशिश करें कि जो चीज आपके लिए महत्वपूर्ण है वो आपके नियंत्रण में ही रहे। ये ना समझें कि अगर आपने किसी को काम करने की जिम्मेदारी सौंप दी तो वो भी उसे आपकी तरह ही करेगा। उस काम को एक बार देख भी लें। फाइनेंस, यदि आपने किसी कर्ज के लिए आवेदन कर रखा है तो आज उधर से अच्छी खबर मिल सकती है। इसमें देर लगी पर आपके सब्र का फल मीठा निकला। इस रकम को समझदारी से खर्च करें और जो मदद आपको मिल रही है उसे अनाप शनाप गंवाना भी ठीक नहीं। हाँ, कर्ज उतना ही ठीक जितना आप आसानी से चुका सकें।
राशि मीन ओवरव्यू। अपने रिश्ते में सुधार लाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। अपने प्रियजनों के साथ कहीं बाहर घूमने जाने की योजना बनाएं और उन्हें खुश कर दें। आज आप थोड़ा जल्दी घर पहुंच जाएं और अपने परिजनों के साथ कहीं बाहर घूमने जाएं। ऐसा कुछ करें और फिर देखें कि आपको कितनी खुशी मिलेगी। हेल्थ, जो खाना आपकी सेहत के लिए ठीक नहीं है उससे आपको दूर रहना होगा। आज आपको मजबूत रहना होगा। ध्यान रहे, अपने मन पर काबू करके ही आप अपनी सेहत का लंबे समय तक ख्याल रख सकते हैं। रोमांस, आज आप अपने आप को प्रेम से भरपूर पाएंगे क्योंकि आपको अपने साथी से मनचाहा साथ प्राप्त होगा। आप महसूस करेंगे कि किन्हीं शर्तों के बिना आपको पहली बार अपने साथी का सहयोग मिलेगा। ये आपसी रिश्ता व प्रेम आपकी जिंदगी को उड़ने के लिए भरपूर पंख देगा। आज के इस आत्मीयतापूर्ण संबंध से आप भरपूर रूप से संतुष्ट होंगे। करियर, वे विद्यार्थी जो विदेश से किसी खबर की प्रतीक्षा कर रहे हैं उनके लिए आज का दिन शुभ है। व्यवसायियों के लिए आज का दिन विदेश से लाभ प्राप्त करने का है। आपको इन अवसरों का लाभ लेने के लिए इसके अनुकूल अपने आप को बनाना होगा। इस अवसर का लाभ उठाने पर आप कहीं दूर जा सकते हैं। फाइनेंस, आज अपनी गाड़ी या अपना घर बेचना चाह रहे हैं तो इसका अखबार में या इंटरनेट पर विज्ञापन आज ही दे दें। इस दिशा में किया गया आज का प्रयास सार्थक होगा। गाड़ी बदलने की सोच रहे हैं तो आप पाएंगे कि आज आपको मनचाही गाड़ी मिल गई।